बिहार के सुदूर गांव में, जहां लोग अभी भी प्राचीन परंपराओं और मान्यताओं में विश्वास करते थे, एक ऐसा रहस्य था जो कई वर्षों से जनचर्चा का विषय बना हुआ था। गांव का नाम था नागपुर और यह नाम कोई संयोग नहीं था। यह गांव सदियों से नागों का निवास स्थान माना जाता था। इस गांव में एक रहस्यमयी महिला की कहानी छुपी हुई थी, जिसे लोग नागिन कहते थे। गांव के पास एक घना जंगल था, जो दिन में भी भयावह प्रतीत होता था। इस जंगल के बीचों बीच एक प्राचीन मंदिर था, जिसे नाग मंदिर कहा जाता था। कहते हैं कि इस मंदिर में नाग देवता का वास था और यहाँ पर जो भी भक्त सच्चे मन से प्रार्थना करता, उसकी मनोकामना पूरी होती थी। शिवानी एक सुंदर और सरल स्वभाव की लड़की थी, जो अपने माता-पिता के साथ इस गांव में रहती थी। शिवानी का जन्म इस गांव में हुआ था और उसे गांव के हर कोने-कोने की जानकारी थी। उसकी माता-पिता राधा और मोहन किसान थे और उन्होंने अपनी बेटी को अच्छी शिक्षा दी थी। शिवानी का स्वभाव बेहद सरल और निश्चल था, लेकिन उसके भीतर एक अद्भुत रहस्य छुपा हुआ था। एक दिन जब शिवानी अपने दोस्तों के साथ खेल रही थी, तब उसे जंगल की तरफ जाने का मन हुआ। दोस्तों ने उसे मना किया क्योंकि वे सभी जंगल के डरावने किस्से सुन चुके थे। लेकिन शिवानी का मन नहीं माना और वह अकेली ही जंगल की ओर चल पड़ी। जंगल में कुछ दूरी चलने के बाद उसे एक आवाज़ सुनाई दी। उसने ध्यान से सुना तो वह आवाज़ किसी के रोने की प्रतीत हो रही थी। शिवानी ने साहस जुटाकर आवाज़ की दिशा में चलना शुरू किया। कुछ ही देर में उसने देखा कि एक महिला सफेद साड़ी में लिपटी मंदिर के पास रो रही थी। शिवानी ने उससे पूछा, आप कौन हैं और यहाँ क्यों रो रही हैं? महिला ने अपना सिर उठाया और कहा, मेरा नाम नागेश्वरी है। मैं इस मंदिर की पुजारिन हूँ, लेकिन मैं एक नागिन भी हूँ। शिवानी यह सुनकर चौंक गई। उसने नागेश्वरी से कहा, आप नागिन हैं? यह कैसे संभव है? नागेश्वरी ने अपनी कहानी सुनाई। उसने बताया कि सदियों पहले वह एक नाग थी जो इस मंदिर में वास करती थी। एक दिन एक तांत्रिक ने उसे पकड़ लिया और उसे मानव रूप में बदल दिया। तांत्रिक ने उससे कहा कि जब तक वह सच्चे प्रेम को नहीं पालेगी, तब तक उसे मानव रूप में ही रहना होगा। नागेश्वरी ने वर्षों तक सच्चे प्रेम की तलाश की, लेकिन उसे कभी नहीं मिला। शिवानी ने नागेश्वरी की कहानी सुनकर अपनी सहानुभूति जताई। लेकिन नागेश्वरी ने अचानक शिवानी की ओर देखा और कहा, तुम्हारे भीतर भी एक रहस्य छुपा हुआ है, शिवानी। तुम भी एक नागिन हो। शिवानी यह सुनकर दंग रह गई। उसने कहा, यह कैसे संभव है? मैं तो एक सामान्य लड़की हूँ। नागेश्वरी ने कहा, तुम्हारे जन्म के समय तुम्हारे माता-पिता ने तुम्हें इस रहस्य से दूर रखा, लेकिन अब समय आ गया है कि तुम अपनी सच्चाई को जानो। शिवानी ने अपने माता-पिता से इस बारे में पूछा। उन्होंने उसे बताया कि वे सचमुच नागों के वंशज हैं। उन्होंने कहा, हमने तुम्हें इस रहस्य से इसलिए दूर रखा ताकि तुम एक सामान्य जीवन जी सको, लेकिन अब जब तुम्हें यह पता चल ही गया है तो तुम्हें अपने भीतर के नाग को स्वीकारना होगा। शिवानी ने अपने भीतर की शक्ति को पहचाना। उसे धीरे धीरे अपने नाग रूप की अनुभूति होने लगी। उसने महसूस किया कि उसके भीतर एक अजीब सी ऊर्जा है जो उसे आकर्षित कर रही थी। शिवानी ने नागेश्वरी के साथ मिलकर मंदिर के रहस्य को जानने का फैसला किया। वे दोनों मिलकर मंदिर के प्राचीन ग्रंथों का अध्ययन करने लगे। उन्होंने पाया कि मंदिर में एक विशेष रत्न छुपा हुआ है जो नागों की शक्ति को जागृत कर सकता है। शिवानी और नागेश्वरी ने मिलकर उस रत्न की खोज शुरू की। उन्होंने मंदिर के हर कोने की तलाशी ली, लेकिन रत्न नहीं मिला। एक दिन जब वे मंदिर के गर्भगृह में पहुंचे तो उन्हें एक पुरानी दीवार दिखाई दी जिस पर कुछ रहस्यमयी निशान थे। उन्होंने ध्यान से देखा तो उन्हें पता चला कि यह निशान एक विशेष मंत्र का संकेत दे रहे थे। शिवानी ने मंत्र का उच्चारण किया और दीवार के पीछे एक गुप्त दरवाजा खुल गया। दरवाजे के अंदर एक छोटा सा कक्ष था जिसमें वह रत्न रखा हुआ था। रत्न के स्पर्श से शिवानी ने अपने भीतर एक अद्भुत शक्ति महसूस की। उसने महसूस किया कि अब वह पूरी तरह से नागिन बन चुकी है। शिवानी ने अपनी नई शक्तियों का उपयोग गांव के भले के लिए करना शुरू किया। उसने गांव के लोगों की समस्याओं को हल किया और उन्हें सुख शांति का अनुभव कराया। धीरे धीरे गांव के लोग उसे सम्मान की दृष्टि से देखने लगे।
शिवानी ने नागेश्वरी के लिए भी सच्चे प्रेम की तलाश शुरू की। उसने गांव के एक युवक अर्जुन को नागेश्वरी के बारे में बताया। अर्जुन ने नागेश्वरी की कहानी सुनकर उससे प्रेम करने का वादा किया। नागेश्वरी ने अर्जुन के प्रेम को स्वीकार किया और उसकी मानव रूप में रहने की शाप समाप्त हो गई। वह पुनः नाग रूप में लौट गई और अर्जुन के साथ सुखी जीवन जीने लगी। शिवानी ने अपनी नागिन शक्ति को स्वीकार किया और गांव के लोगों की सेवा करती रही। उसकी कहानी गांव के लोगों के लिए एक प्रेरणा बन गई। नागपुर गांव एक बार फिर से खुशहाल और शांतिपूर्ण बन गया और शिवानी की नागिन शक्ति का रहस्य सदियों तक लोगों के दिलों में बसा रहा। इस प्रकार शिवानी ने अपने भीतर की शक्ति को पहचाना और उसे अच्छे कार्यों के लिए उपयोग किया। नागिन की यह रहस्यमयी कहानी गांव के लोगों के लिए एक सच्चाई और प्रेरणा का स्रोत बन गई।